कन्हान पुलिस स्टेशन परिक्षेत्र में डब्ल्यूसीएल वेकोली कोयले की खुली खदानें हैं। परिवहन वाहनों से बड़ी संख्या में कोयला डब्ल्यूसीएल प्रशासन द्वारा भेजा जाता है। अवैध कोयला तस्कर इस परिक्षेत्र से कोयला चोरी कर ऊंचे दामों पर बेचने का क्रम वर्षों से शुरू है। समाचार पत्रों में प्रतिदिन खबरें प्रकाशित होती रहती है, जो सर्वविदित है। लेकिन अब पुलिस प्रशासन द्वारा सूक्ष्म नजरें लगाए रहने के कारण कोयला तस्करी करने वालों पर मुसीबत का पहाड़ बन चुका है।
कन्हान पुलिस स्टेशन में आए प्रशिक्षु पुलिस अधिकारी सुजीत कुमार क्षीरसागर के कार्यकाल से शुरू हुए कोयला चोरी के प्रकरणों में छापामार कार्रवाई अब लगातार शुरू है। इस कोयला तस्करी पर कन्हान पुलिस स्टेशन उप विभागीय पुलिस अधिकारी कनान मुख्तार बागवान लगातार छापेमार कार्रवाई करते जा रहे हैं। साथ ही कन्हान पुलिस स्टेशन के पुलिस निरीक्षक अरुण त्रिपाठी अपने अधिकारी कर्मचारियों के साथ मिलकर छापामारी कार्य करने में व्यस्त है, जिससे इस क्षेत्र के सफेद पोश कोयला माफियों पर शामत के बादल मंडरा रहे हैं। इसी क्रम में कनान क्षेत्र के पुलिस उप विभागीय अधिकारी मुख्तार बागवान अपने वाहन चालक के साथ क्षेत्र का दौरा कर रहे थे। उन्हें गुप्त सूचना मिली कि ट्रक क्रमांक M H four zero four seven one six में गोंडेगांव खदान क्षेत्र का चोरी किया हुआ कोयला भरकर जा रहे हैं। घटनास्थल पर पहुंचते ही कोयला भरने वाले मजदूर फरार हो गए। ट्रक चालक से पूछताछ करने पर जानकारी दी कि उमेश मारुति पानतावने द्वारा यह कोयला भरा जा रहा है। ट्रक चालक के पास किसी भी प्रकार की वैध कागजात नहीं थी। ट्रक की कीमत तीन लाख रुपए एवं कोयले की कीमत पच्चीस हजार रुपए कुल मिलाकर तीन लाख पच्चीस हजार रुपए की सामग्री जब्त की गई है। ट्रक चालक आरोपी बालचंद्र हरिराम बेलोनी कांद्री कन्हान निवासी एवं आरोपी उमेश मारुति पानतावने कांद्री कन्हान निवासी पर कई धाराओं के तहत प्रकरण दर्ज किया गया। इस कार्रवाई में उप विभागीय पुलिस अधिकारी कनान विभाग मुख्तार बागवान के मार्गदर्शन में पुलिस निरीक्षक अरुण कुमार त्रिपाठी, अपराध शाखा निरीक्षक कदम यीशु जोसेफ, कुणाल पारदी, खुशाल रामटेके, मंगेश ढबाले, जयलाल सहारे, वीरेंद्र सिंह चौधरी, संदीप गेडाम, विक्की कोथरे इत्यादि ने छापेमार कार्रवाई में भाग लिया। BCN news के लिए कन्हान से रोहित मानवटकर की रिपोर्ट।